Hello Friends, GST Returns से जुड़े Important Updates के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि सभी Important Updates आपको टाइम नहीं मिलते रहें तो फर्स जो हमारा Update है दोस्तों वो है CMP08 को लेकर के CMP08 से Related Portal पर Update आ गया है जो कि पहले भी मैं आपके साथ Share कर चुकी हूँ कि अब अगर आपका निल है form CMP08 तो आप उसे SMS के दूरू भी File कर पाएंगे यह Facility आपको GSTR3 भी और GSTR1 के लिए Already दी जा चुकी है अब CMP08 भी आप SMS के दूरू फाइल कर पाएंगे CMP08 Composition Dealers के Case में File किया जाता है तो यहाँ पे कुछ Condition भी दी गई है जो मैं आपके लिए Read कर रही हूँ Taxpayer must be registered at Composition Taxable Person होना चाहिए Taxpayer might have opted for Composition Levy या तो वो as a Composition Taxable Person उसने registration लिया हो by filing REG01 या फिर उसने opt किया हो Composition Levy को CMP02 फाइल करके Taxpayer must have filed all the applicable statement in CMP08 for the previous quarter पहली उसकी pending file हो चुकी हूँ तभी वो अपनी निल SMS के थूँ फाइल कर पाएगा अगर आपके पिछली कोई pending है quarter की तो आप SMS के थूँ फाइल नहीं कर पाएंगे authorized signatory का जो phone number है वो GST portal पर register होना चाहिए और आपने अपनी जो return है यानि कि portal पर जो return है उसमें पहले से ही कोई data safe ना किया हो तो तभी आप जो है अपने return को SMS के थूँ फाइल कर पाएंगे निल form का मतलब क्या है आपकी कोई भी outwards apply नहीं है liability due to reverse charge नहीं है यानि कि आपकी कोई RCM liability funding नहीं है या फिर other text liability for which statement is being filed उसके बाद इन्होंने यहाँ पर step बताए है कि किस तरीके से आपको file करना है SMS send करना है आपको 1449 पर to file cmp08 nil space return type यानि कि आपकी कौन सी return है जैसे कि आपकी cmp08 है नीचे example भी आपको दिया हुआ है माल नीचे आप April, May, June के लिए SMS send कर रहे है तो किस तरीके से आपको करना है पहले आपको nil type करना है caps में nil उसके बाद space देना है cmp08 है तो c8 आपको type करना है उसके बाद space देना है आपको अपना GSTN number type करना है उसके बाद आपको space देना है और फिर आपको return period यानि कि कौन से period की आप कर रहे हो April, May, June है तो June यानि कि last जो month है 06, 2020 तो इस तरीके से आपको SMS send करना है 14409 पर फिर आपके पास एक verification code आएगा और उस verification code को आपको किस तरीके से verification code जब आपको receive होगा तो कैसे आपको type करना है cnf space आपकी c8 space और वो verification code enter करना है और send कर देना है जैसे ही आप verification code send pack करेंगे तो आपका ARN number जो है वो generate हो जाएगा तो वो चीज़ें यहाँ पर बताई गई है कि GST portal जो है ARN number to the same mobile number पर आपको send कर देगा तो यह तरीके से आपको cmp08 जो है वो आप SMS की थो भी file कर पाएंगे कोई भी problem अगर आपको आ रही है cmp08 को file करने में तो इससे related एक short video जो है GST tech twitter के इन्होंने twitter account पर share भी की है आप उस video को भी देख सकते हैं बहुत ही easy है filing अब next important update दोसो next जो हमारा important update है GST return का वो है GSTR 10 को लेकर GSTR 10 final return जो आपको cancellation के बाद file करनी होती है cancellation से 90 दिन के अंदर अंदर आपको file करनी होती है अगर आप file नहीं करते हैं तो late fees का आपको पता था कि applicable होती है लेकिन अब new job date आ गया है portal पर दोस्तो अब आपका interest calculation start हो गई है जी हाँ portal आपको automatically interest calculate करके दे रहा है जब आप अपनी GSTR 10 को file करेंगे अगर आपने text payment due date के बाद की है तो आपका जितना भी interest बनता है जो भी section 50 आप पर interest लगाता है portal आपका वो interest auto calculate कर रहा है और हो सकता है कि जल्दी ही ये चीज़े GSTR 3B पर भी लागू हो जाए तो आपको बहुत ही साफधानी रखनी है अब जो आपका interest है वो auto calculate हो रहा है GSTR 10 के case में तो आप अपने filing कर लीजिए GSTR 3B में भी जो आपकी interest calculation होती है वो manually ही हम करते है क्योंकि अभी तक portal हमें इस तरह की कोई भी calculation नहीं देता है तो अगर जब आप अपनी GSTR 3B को file करते है लेट payment पर आपका जो भी interest होता है हमें manually ही calculate करना होता है लेकिन GSTR 10 के case में पोर्टल automatically आपको वो calculate करके दे रहा है हो सकता है जल्दी ये चीज़ GSTR 3B पर भी implement कर दी जा सकी क्योंकि काफी सारे changes जो है आप देख रही है GSTR या GSTR प उसकी late fees पचाने का आपके पास आखरी मोका है GSTR 10 अगर अभी तक आपने file नहीं की है तो दोस्तों आपको एक मोका दिया जा रहा है GSTR 4 और GSTR 10 के लिए जो मैं अपनी हर वीडियो में आपके साथ repeat कर रही हूं repeat इसले कर रही हूं क्योंकि ये one time relaxation है ये one time relaxation का benefit आपको उठा पाना है क्योंकि जैसे ही ये dates निकल जाएंगी और आप इनका benefit नहीं ले पाऊगे तो मुश्किल ही है कि दोबारा government कुछ ऐसे relaxation लेकर के आए तो GSTR 10 की मैं बात करें थी GSTR 10 जो final return अगर अभी तक आपने filing किया तो 22 सितंबर से 31 दिसंबर तक अगर आप file कर देते हैं तो 10,000 की जंगे किवल आपको 500 रुपे की late fees pay करनी है जी हा 250 CGST and 250 SGST बात करें थी मैं GSTR 4 की भी तो दोस्तो GSTR 4 quarterly return जो 17, 18, 18, 19 की अभी भी अगर आपकी pending है तो 31 दिसंबर तक का ही आपके पास समय है 500 रुपे पर return की capping लगा दी गई है अगर आपकी late fees बनती है और अगर आपकी nil return है तो आपकी late fees 0 है तो ये चीज़े आपको ध्यान रखनी है साथी GSTR 4 जो 1920 की आपकी है उसकी date को extend नहीं किया गया है annual return के बर normal taxpayer के case में ही extend कर दी GSTR 9 extend कर दी composition 9A extend कर दी 9C extend कर दी लेकिन GSTR 4 को इन होने अभी तक extend नहीं किया है तो 31 October 2020 तक आपको अपनी GSTR 4 भी फाइल करनी है financial year 1920 की